Hello guys, so this is Manjeet and guys आज के वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं नास्तिक दर्शन। पिछले वीडियो में हम लोग ने वेदांत दर्शन खत्म कर दिया था, उसी के साथ साथ हमारा पूरा आस्तिक दर्शन के छह दर्शन खत्म हो गए थे। अब हम नास्तिक दर्शन में सबसे पहले आज चार्वाक दर्शन खत्म करने वाले हैं। उससे पहले हम देखते हैं नास्तिक दर्शन के बारे में। तो नास्तिक दर्शन में सबसे पहले देखते हैं जो वेदों को प्रमाण नहीं मानते, परलोक को न मानने वाले, ईश्वर पर श्रद्धा न रखने वाले, कर्मफल को न माने तथा आत्मा की देह से भिन्न सत्ता न मानने वाले दर्शनों को हम नास्तिक दर्शन कहते हैं। तो नास्तिक दर्शन मुख्यतः कौन कौन से दर्शन हैं जो कि वेदों को प्रमाण नहीं मानते, उसके साथ साथ ये परलोक को नहीं मानते, ईश्वर पर श्रद्धा नहीं रखते, कर्मफल को नहीं मानते कि हम जो कर्म कर रहे हैं उसका हमें फल क्या मिलेगा, इन सभी चीज़ों पर विश्वास नहीं करते तथा आत्मा की देह से भिन्न सत्ता मतलब आत्मा को देह से अलग न मानने वाले दर्शनों को हम नास्तिक दर्शन कहते हैं। अब इनकी संख्या तीन है, नास्तिक दर्शनों की संख्या तीन है। इसमें सबसे पहला है चार्वाक दर्शन, फिर बौद्ध दर्शन तथा जैन दर्शन। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चार्वाक दर्शन। चार्वाक दर्शन में देखते हैं सबसे पहले पढ़ रहे हैं तो चार्वाक दर्शन को हम लोकायत दर्शन, आ, लोकों लोक में बहुत ज़्यादा विख्यात होने के कारण इसे लोकायत दर्शन कहते हैं। बृहस्पति इनके जो आचार्य हैं वो बृहस्पति होने के कारण इसका नाम बृहस्पति। भौतिकवाद मतलब इसमें भौतिक गुणों के बारे में बताया गया इसलिए, तथा वैतंडिक दर्शन आदि जो पर्याय दिए गए हैं। तो कौन कौन से पर्याय हो गए? लोकायत दर्शन, बार्हस्पत्य दर्शन, भौतिकवाद तथा वैतंडिक दर्शन। ठीक है, उसके बाद इसका देखते हैं प्रवर्तक आचार्य। तो जो बृहस्पति है उन्हें प्रवर्तक आचार्य माना जाता है चार्वाक दर्शन का। भारतीय साहित्य में अनेक बृहस्पतियों का उल्लेख में देखने को मिलता है। ठीक है, तो बृहस्पति के बारे में बताया गया है कि भारतीय दर्शन है उसमें या फिर साहित्य है उसमें अलग अलग बृहस्पतियों का उल्लेख मिलता है। इनमें से चार्वाक दर्शन के रचनाकार बृहस्पति का निर्णय करना कठिन है। विभिन्न संदर्भों में वर्णित बृहस्पति में से कुछ प्रमुख जो बृहस्पति हैं उनमें सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति, जिनको तो आप लोग जानते ही होंगे, देवताओं के गुरु, तथा लोक के बृहस्पति, तार्किक बृहस्पति, अर्थशास्त्र के प्रवर्तक बृहस्पति, कामसूत्र के प्रवर्तक बृहस्पति, अंगिरसी बृहस्पति तथा वेद विनिंदक बृहस्पति। तो इस प्रकार से अलग अलग बृहस्पतियों का उल्लेख देखने को मिलता है भारतीय साहित्य में। इसलिए कौन से बृहस्पति ने चार्वाक दर्शन की रचना की है ये इसका निर्णय करना कठिन है। ठीक है, इसी कारण से इसमें बस बताया गया कि बृहस्पति ही इनके प्रवर्तक आचार्य है। अब चार्वाक दर्शन का परिचय देखते हैं तो चार्वाक दर्शन एक नास्तिक दर्शन है जिसे लोकायत दर्शन भी कहा जाता है। लोकेशु आयतः लोकायत, लोगों में प्रचलित होने के कारण इसे लोकायत कहा जाता है, जैसा मैंने बताया। अब लोकायत का अर्थ इह लौकिक होता है। लोकायत मतलब इस लोक में, लोक मतलब लोक द्वारा, मतलब जो भोगत रहने वाले लोग हैं उनके बारे में बात की जा रही है। तो लोकायत का अर्थ होता है इह लौकिक या फिर भौतिक।
भौतिक मतलब जो भूमि पे रह रहे हैं, ठीक है, तो जो इसी कारण इसका नाम भौतिकवाद भी पड़ा। अब चार्वाक दर्शन का संप्रदाय आनंद और सुख भोग का संप्रदाय था। तो जब चार्वाक दर्शन लिखा जा रहा था तो उस समय आनंद और सुख भोग का संप्रदाय था। इसी कारण क्या है, चार्वाक शब्द का अर्थ भी हमें देखने को मिलता है चारु और वाक, अर्थात मीठी बोली बोलने वाला, ठीक है। तो चार्वाक का अगर अब शाब्दिक अर्थ देखेंगे तो चार्वाक में चारु प्लस वाक आता है, जिसमें चारु का अर्थ होता है मीठी और मतलब अच्छा, और वाक मतलब बोली, तो मीठी बोली बोलना, इसे ये चार्वाक का अर्थ, शाब्दिक अर्थ निकल कर आता है। अब चार्वाक दर्शन के आचार्य के बारे में बात करें तो यह तो स्पष्ट है कि चार्वाक दर्शन के जो प्रवर्तक आचार्य हैं वो बृहस्पति हैं, ठीक है। लेकिन जो चार्वाक मत है वो एकमात्र अंतिम दार्शनिक नहीं थे। जो चार्वाक मत में के क्या है, एक मत दार्शनिक नहीं थे बृहस्पति। चार्वाक दर्शन वृत्ति के अनेक आचार्य हुए, जैसे अजिता, फिर पूर्णा काश्यपा, संजय इत्यादि। अब अजिता के केस कंबल भी कहते थे क्योंकि उनकी एकमात्र जो संपत्ति थी उनका कंबल था। तो अजिता जो कि उसके आचार्य थे, वृत्ति आचार्य थे, उनको केस कंबल भी कहा जाता था क्योंकि उनका एकमात्र संपत्ति सिर्फ कंबल था, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं तो चार्वाक दर्शन के प्रमुख सिद्धांत में सबसे पहले देखते हैं सुखवाद के बारे में। तो चार्वाक दर्शन में आपने जैसे परिचय में ही बताया कि ये सुख संभोग का समय था, संप्रदाय था, इसी कारण सबसे पहले हम इसमें प्रमुख सिद्धांत में देखते हैं सुखवाद। इसमें यह बताया गया है कि जब तक हम मनुष्य जी रहे हैं उन्हें सुख से जीना चाहिए, उनके पास यदि धन न हो तो दूसरों से उधार लेकर उन्हें धन संचित करना चाहिए, या फिर सुखी से रहना चाहिए, या फिर गरीब, अर्थात दूसरे से उधार करना चाहिए। मृत्यु के पश्चात एक बार शरीर के बहुत हो जाने के बाद शरीर को वापस आते जिसने देखा है। पाठ भेद से यह नहीं है कि हमें किसी भी प्रकार के को दुख देना चाहिए, लेकिन इसमें यह बताया गया है पूरा आनंद पूर्वक सुखपूर्वक, क्योंकि एक बार मरने के किसी को नहीं पता कि उसका पुनर्जन्म कैसे होता है, किसी ने भी एक मरने के बाद वो खुद को वापस आते नहीं देखा, इसलिए जब तक जी रहे हैं पूरा आनंद पूर्वक जिए या और सुखी से जिए, इसीलिए इसे सुखवाद आदि सिद्धांत नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया अर्थात जब तक जीना है मृत्यु से बिना डरे और अपने जीवन को प्रसन्न चित्त होकर जियो। इसका अर्थ यह नहीं कि दूसरों को दुख देकर जियो। इसके बाद प्रमाण वर्णन देखते हैं तो प्रमाण में सिर्फ चार्वाक दर्शन ने क्या है, केवल प्रत्यक्ष को ही प्रमाण माना है। तो प्रत्यक्ष को ही प्रमाण मानने का कारण यह है कि चार्वाक दर्शन मानते हैं, चार्वाक के जो प्रवर्तक आचार्य हैं वो मानते हैं कि प्रत्यक्ष से ही हम सारी चीज़ों को देख सकते हैं, अगर हम सब चीज़ों को नहीं देख सकते तो सत्ता मानना नहीं चाहिए। इसलिए प्रत्यक्ष प्रमाण से जानने योग्य पदार्थों को ही सत्य माना है, अन्य सभी पदार्थों को उन्होंने असत्य माना है। चार्वाक दर्शन अनुमान प्रमाण नहीं मानता, वह कहता है कि अनुमान से केवल को जाता है, नहीं। वस्तु स्थिति का ज्ञान केवल प्रत्यक्ष, क्या बोला है कि किसी भी वस्तु की स्थिति का होने का न होने का ज्ञान सेवल केवल हमें प्रत्यक्ष प्रमाण से ही होता है। जैसे धुएं को देखकर हम केवल अग्नि के होने की संभावना को उत्पन्न कर सकते हैं, अग्नि की उपस्थिति का प्रमाण हो तो केवल अग्नि के समीप अप्रत्यक्ष जाकर ही मिलेगा। मतलब धुएं से हम केवल अग्नि के होने का हम अनुमान कर सकते हैं, लेकिन धुएं के अग्नि के होने का प्रमाण हम केवल अग्नि के समीप प्रत्यक्ष जाकर ही कर सकते हैं। तो इस प्रकार से उन्होंने सिर्फ प्रमाण को ही, प्रत्यक्ष को ही प्रमाण माना है। अब चार्वाक दर्शन और महाभूत के बारे में क्या है, तो चार्वाक दर्शन ने केवल चार ही महाभूतों को स्वीकार किया है, क्योंकि जो कि पृथ्वी, जल, तेज और वायु हैं। चार्वाक दर्शन के अनुसार आकाश क्या है, विभु और नित्य होने के कारण वो उस दिखाई नहीं देता या फिर उसको प्रत्यक्ष अनुभव नहीं किया जा सकता, इसलिए उन्होंने आकाश को महाभूत नहीं माना है। अब चार्वाक दर्शन और आत्मा के बारे में देखते हैं। तो चार्वाक दर्शन क्या है, आत्मा की उपस्थिति को नहीं मानता। चैतन्य आत्मा का गुण नहीं, चैतन्य शरीर का गुण है, ऐसा मानता है चार्वाक दर्शन। इसको सिद्ध करने के लिए चार्वाक दर्शन यह कहता है कि जैसे आ, हम आ, शरीर के न रहने पे चेतना भी नहीं रहते, ठीक है। जैसे जिस प्रकार हम क्या करते हैं, पान, कत्था, सुपारी और चूने में लाल रंग न रहने पे भी जब उसमें मुख में लाल उसे खाने पे क्या होता है, मुख में लाल रंग उत्पन्न होता है, उसी प्रकार इन चार महाभूतों के विशिष्ट संयोग से ही चेतना उत्पन्न होती है। इसीलिए उन्होंने माना है कि जो चार महाभूत है इन्हीं के द्वारा ही चेतना शरीर में आती है, उसके लिए या फिर शरीर में ही चेतना होती है, उसके लिए अन्य आत्मा की कोई उत्पत्ति या फिर उपस्थिति नहीं मानता, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं तो स्वभाववाद। तो स्वभाववाद में उन्होंने बोला है कि महाभूतों के विशिष्ट संयोग के कारणों को स्पष्ट करने के लिए चार्वाक दर्शन ने स्वभाववाद कहा है। इसमें यदृच्छा के अनुसार जगत एक संयोग मात्र है। तो यदृच्छा मतलब अपनी इच्छाओं के कारण जो जय, जो जगत बना है, जो सृष्टि निर्मित हुई है, वो सिर्फ अलग अलग चीज़ों का संयोग मात्र है। इसमें वह किसी कारण या नियम को, मतलब इस सृष्टि के निर्माण में वो किसी को कारण नहीं मानता। स्वभाववाद जगत की उपस्थिति में नियम या व्यवस्था का तो मानता है, परंतु उसके केवल सहयोग का। तो वो क्या स्वभाववाद जगत की उत्पत्ति में किसी नियम को या फिर व्यवस्था को मानता है, लेकिन यह नहीं मानता कि वो किसी के कारण द्वारा या किसी ऊपरी परमात्मा द्वारा, वो सिर्फ ये मानता है कि यह केवल संयोगवश उत्पत्ति हुई है। अब स्वभाववाद कारण का प्रतिरोध नहीं करता, फिर भी वस्तुओं में होने वाले परिवर्तनों को वस्तुओं के ही स्वाधीन मानता है, स्वभावाधीन मानता है। तो वो स्वभाववाद किसी भी चीज़ों में होने वाले चीज़ों के कारणों का प्रतिरोध नहीं करता कि ये इस कारण से नहीं हुआ है, लेकिन होने वाले जो भी वस्तुओं में परिवर्तन हो रहा है वो सिर्फ उसे स्वभावाधीन, मतलब उसके खुद के स्वभाव के कारण वो सारे चीज़ें हो रही है, ऐसा वह मानता है, ठीक है। उदाहरण में अग्नि में स्वभावतः उष्णता है, जल में स्वभावतः शीतता है, मतलब इसमें किसी चीज़ का कारणीभूत नहीं है, वो स्वभावतः उसमें पहले से ही है, इसलिए इसको इस प्रमाण या फिर इस प्रमुख सिद्धांत का नाम हम लोग ने स्वभाववाद दिया गया है उनके द्वारा, ठीक है। अब स्वभाववाद परिवर्तन में किसी भी अलौकिक शक्ति का अस्तित्व नहीं मानता। वही बताया गया कि स्वभाववाद क्या मानता है कि जो भी चीज़ें हैं उसके अंदर है, जैसे स्वभावतः उष्णता उसकी खुद की है, उसी प्रकार अलौकिक शक्ति का किसी का भी वो अस्तित्व नहीं मानता। इसके अनुसार परिवर्तन का कारण क्या है, स्वभाव है कि वस्तु का स्वभाव या फिर परमाणु का स्वभाव किसी भी प्रकार के परिवर्तन आ जाता है। चलो Charvak Darshan और ईश्वरवाद के बारे में देखते हैं तो चार्वाक दर्शन किसी भी ईश्वर के अस्तित्व को नहीं मानता, क्योंकि ईश्वर किया जा सकता है। चार्वाक का मत यह है कि जैसे कि बीज से अंकुर उत्पन्न होने ईश्वर की भूमिका को नहीं माना जा सकता। अब अंकुरो उत्पत्ति किससे, मिट्टी, जल और बीज के संयोग से हुई। यहाँ पे किसी भी प्रकार से ईश्वर का भूमिका नहीं वो मानता। इसी प्रकार वो मानता है कि ईश्वर नहीं होता, ईश्वर की कोई अस्तित्व नहीं है, क्योंकि उसको प्रत्यक्ष नहीं जाना जाता। इसके बाद हम देखते हैं चार्वाक दर्शन ने मोक्ष क्या बताया है। तो चार्वाक दर्शन का कथन यह है कि जो सांसारिक सुख है, मतलब जो संसार में हमें, जो इस जीवन में हमें सुख मिल रहे हैं वही स्वर्ग में, तथा इसी जीवन में जो दुख मिल रहे हैं वही नरक है। तो मृत्यु ही मोक्ष का साधन है, क्योंकि मृत्यु के बाद किसी भी शरीर को किसी भी प्रकार की वेदना नहीं होती, इसलिए मृत्यु से ही मोक्ष मिल जाए, ठीक है। अब चार्वाक दर्शन और आयुर्वेद में क्या साधारण है, तो चार्वाक दर्शन आयुर्वेद दोनों क्या करते हैं, प्रत्यक्ष प्रमाण को मानते हैं, परंतु चार्वाक दर्शन ने प्रत्यक्ष के अतिरिक्त किसी अन्य को नहीं माना है, लेकिन आयुर्वेद ने अन्य तीन और प्रमाणों को माना है। उसके बाद चार्वाक दर्शन ने पांच नियम से में से चार महाभूतों को स्वीकार किया है, जबकि आयुर्वेद ने पांच महाभूत। आयुर्वेद में वर्णित बदलाव परमवाद का चार्वाक के मिलता है। तो ये दर्शन ठीक यही बताया गया है कि जो भी चीज़ें हैं वो इसी जन्म में होती है। इस जन्म में हमें से जो भी है बिना मृत्यु का डर लिए, इसलिए चुपचाप जितने हो सके सुखपूर्वक जीना चाहिए, ठीक है। तो ये रहा आपका चार्वाक दर्शन। इसके बाद हम अगले वीडियो में बौद्ध दर्शन देखेंगे।